Hello everyone, Swami Vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं नितिका हाजिर हो गई हूँ आपके सामने लेकर library and information science related video. So basically previous video में जो हमने एक टॉपिक अपना पूरा फुलफिल किया था वो था कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन रिलेटेड जितने भी फील्ड, जितना भी एस्पेक्ट पूछा जाता है या जितना भी इम्पोर्टेंट टॉपिक कवर किया जाता है वो हमने दो वीडियोस के अंदर कंपाइल किया और आपको उससे रिलेटेड information प्रोवाइड करी। सिमिलरली दैट फील्ड के अंदर उसी यूनिट का एक टॉपिक हम लेकर आए हैं आज, which is data, information, knowledge and wisdom. काफ़ी लोग इसके बारे में जानते होंगे, that kind of a pyramid, कि किस तरीके से information data से information बनती है, then knowledge and then wisdom बन जाती है। तो उसी का ही पूरा डिटेल आज हम इस वीडियो के अंदर पढ़ेंगे कि what is DIKW pyramid और what is data, what is information, knowledge and wisdom. काफ़ी बार इनके ऊपर क्वेश्चन पूछे गए हैं कि what is data and उसके बारे में आपको ऑप्शन दे दिए जाते हैं। काफ़ी बार पूछा जाता है कि information क्या है, knowledge किस तरीके से बनती है, wisdom क्या है, कौन लेकर आया, क्या-क्या उनकी डेफिनेशन है, क्या टाइप्स हैं। तो ये सारी चीज़ें आज हम वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। So let's start. सबसे पहले अगर हम बात करें जो जो एस्पेक्ट इसमें इन्वॉल्व हो रहे हैं, which is data, information and knowledge. ठीक है, एक second. Data, information, knowledge, wisdom, तो प्रॉपर ये एक पिरामिड यूज़ करता है या एक पिरामिड के वे में हमसे पढ़ाया जाता है, जो कि फोर पार्ट्स में डिवाइड है। सबसे पहला आता है आपका data, then second step is information यानी कि सूचना, देन knowledge ज्ञान इसके बाद आता है, और लास्ट में आता है आपका wisdom, यानी कि जो भी जब हमारा वो information गुण बन जाती है वो इस पिरामिड में सबसे ऊपर आ जाता है। यानी कि ये आपका जो चलता है वो नीचे से ऊपर की तरफ चलता है knowledge के वे में, यानी कि जो आपका कुछ भी आप चीज़ के ऊपर पढ़ रहे हो वो चीज़ इस तरीके से information बन के, knowledge बन के, wisdom बन के हमें मिलती है। सबसे पहला जो इसमें हम टॉपिक डिस्कस करते हैं वो होता है data. Data से क्रिएट की जाती है information, which is second step. Third में वही चीज़ आपकी knowledge में कन्वर्ट की जाती है, information to knowledge, and then knowledge से वो कन्वर्ट हो जाती है wisdom के अंदर। इसी को ही हम DIKW pyramid के बारे में भी कहते हैं या जानते हैं। वह इसी की information के बारे में ही आज हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो data, information, knowledge and wisdom, सबसे पहला एस्पेक्ट जो हम लेकर चल रहे हैं दैट इज data.
Data कब आया, क्या है data, ये हमें जान लेना बहुत ज़रूरी है, वरना इनको अलग-अलग तरीके से डिस्क्राइब किया जाता है या अलग-अलग तरीके से जब हमें पूछा जाता है, हमें जब पता होगा कि data क्या है, information क्या है और knowledge क्या है, प्लस इनका क्या प्रोसेस है, तो हमें उसको जस्टिफाई करना या उस कंपोनेंट के अंदर क्या आपसे चीज़ पूछी जा रही है वो आप अच्छे से पता लगा पाओगे कि वह data की बात कर रहे हैं, सूचना की, या फिर ज्ञान, यानी कि data, information, knowledge या wisdom, इनमें से किसकी बात हो रही है या किसके बारे में पूछा जा रहा है क्वेश्चन के अंदर। तो बात करते हैं सबसे पहले data की। Data, the word is data is first time used in 6040 in English language. सबसे पहले 1640 ईयर के अंदर ये data वर्ड यूज़ किया गया था, एक्सेस किया गया था इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। Data is derive from the Latin word plural of datum. तो अगर आपसे कभी पूछा जाता है कि data जो वर्ड है वो कहाँ से डिराइव किया गया है या कहाँ से लिया गया है, तो ये आपका लैटिन वर्ड के अंदर आएगा, ठीक है। Data which is data, uh, word describe किया गया था इंग्लिश लैंग्वेज में, लैटिन वर्ड से लिया गया है, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। That is your Latin data in the plural form of datum. Datum form के प्लूरल फॉर्म का अंदर data को लिया गया और प्रोवाइड किया गया। इसके बाद इसके दूसरे एस्पेक्ट की तरफ बढ़ते हैं। The word data was first used to means transmissible and storable computer information in 1946. सबसे पहले जो यूज़ किया गया ये वर्ड, ये फील्ड में यूज़ किया गया था कंप्यूटर, अ, टेक्नोलॉजी के अंदर। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी यानी कि जो वर्ड data था वो फर्स्ट यूज़ किया गया ट्रांसमिट करने के लिए, ट्रांसमिशन के लिए, स्टोरेबल कंप्यूटर information के लिए। तो उसके अंदर जो भी चीज़ स्टोर की जाती थी, ट्रांसमिट की जाती, तो उसको नाम दिया गया data. वहाँ पर सबसे ज़्यादा और सबसे ज़्यादा information यही data के रूप में रखी जाती थी। पर दैट डजेंट मीन कि सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के अंदर ही data को इम्प्लीमेंट किया गया। आज भी जो भी कोई भी चीज़ आपको, आ, रो फॉर्म में मिल रही है या फिर वो प्रॉपर जब information नहीं बन पाई है तो वो जो फॉर्मेट लेकर चल रही है वो आपकी data कहलाई जाती है। ज़रूरी नहीं है वह चीज़ आपकी कंप्यूटर टेक्नोलॉजी रिलेटेड हो, वो प्रिंटेड फॉर्म के अंदर भी हो सकती है, कोई भी रॉ चीज़, ठीक है, जो कि प्रोसेस नहीं की गई है, अनप्रोसेस है, दैट इज़ योर data. जिसके कुछ फैक्ट्स जिसमें इन्वॉल्व होते हैं, कुछ उसमें कुछ चीज़ें इन्वॉल्व की जाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें, the term data include facts, figures, letters, symbols, word, charts and graph that represent an idea, object and condition. That is a particular definition जो कि data के बारे में सारे कंपोनेंट्स आपको बता रहे हैं। यानी कि data कैन बी, data इनमें से फैक्ट भी हो सकता है, कोई भी फिगर्स हो सकती हैं, कोई भी अल्फ़ाबेट लेटर्स हो सकता है, कोई भी सिंबल हो सकता है, कोई भी वर्ड हो सकता है। इन सब चीज़ों को मिलाकर या अकेले अकेले भी अगर हम रखा जाए तो वो एक आपको data का वे प्रोवाइड कर रहा है, एक data information प्रोवाइड कर रहा है, वो आपका एक data है। फॉर एग्जांपल अगर हम ओनली नंबर्स को लेके चले 1 2 3 4 5 6 7 8 9, अभी हमें नहीं पता कि ये क्या है। अगर हम इसको प्रोसेस फॉर्म में डालेंगे, जब ये information बन जाएगी तो हमें पता चल जाएगा कि ये क्या है, न्यूमेरिकल फॉर्म में इसको क्या कहा जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल राम, सीता, 23, 24, ऐसा करके आपको data दे रखा है, आपको नहीं पता, दैट इज मिक्सचर, हर चीज़ उसमें डाल रखी है, न्यूमेरिकल फैक्ट्स भी, फिगर्स भी, वर्ड्स भी, प्रॉपर कोई भी प्रोसेस नहीं है उसके अंदर, कोई प्रोसेस data नहीं है, जस्ट फैक्चुअल डिटेल्स उसके अंदर डाली गई है, दैट इज़ योर data. ठीक है, कोई भी चार्ट्स, ग्राफ, वर्ड्स आप डाल के जो कि क्या रिप्रेजेंट करे, किसी का आइडिया, किसी का ऑब्जेक्ट एंड कंडीशन, कोई भी कंडीशन, उस चीज़ को data कहा जाता है। तो ये थी data के बारे में डिस्कशन। अब बात कर लेते हैं कुछ इम्पॉर्टेंट डेफिनेशन की जो कि data के रिलेटेड पे दी गई है। सो नेक्स्ट जो डेफिनेशन आ रही है which is according to UNESCO. UNESCO ने data को जो डिफाइन किया है that is data is a facts, concepts और instruction in a formalised manner suitable for communication, interpretations और processing by human and automatic means. अगर हम इस डेफिनेशन की बात करें तो हमारे पास बहुत सारे कंपोनेंट निकल के आ रहे हैं। First component is facts, second is concept, third one is instructions, formalise, formal way, interpretation, communication और आपका प्रोसेसिंग ऑटोमेटिक या फिर ह्यूमन मीन्स।
और ह्यूमन। यानी कि यूनेस्को ने जो data को डिस्क्राइब किया है वो इन कंपोनेंट से किया है। दैट मीन्स data कुछ भी हो सकता है, यानी कोई भी फैक्ट अगर है वो data के अंदर इन्वॉल्व किया जाएगा। प्लस कंसेप्ट, कोई भी कंसेप्ट अगर दिया गया है that is come under data. जब तक वो प्रोसेस नहीं किया गया है तब तक वो data के अंदर रहेगा। कोई भी इंस्ट्रक्शंस दी जा रही है that is also involve in data in a formalise manner. Formalise manner यानी कि औपचारिक तरीके से जो दिया गया है वो हम data में कंक्लूड करेंगे। किसके लिए दिया? कम्युनिकेशन करने के लिए, ठीक है, अपने आइडियाज़ और अपने फैक्ट्स को इंटरचेंज करने के लिए, एक्सचेंज करने के लिए थ्रू कम्युनिकेशन। जब हम उसको इंटरप्रिटेट करते हैं, प्रोसेस करते हैं बाय ह्यूमन और ऑटोमेटिक मैनर, कोई ह्यूमन के द्वारा उसको प्रोसेस किया जा रहा है, कम्युनिकेट किया जा रहा है, चाहे वो कोई फैक्ट हो, चाहे कॉन्सेप्ट हो, चाहे सिग्नल हो, या फिर चाहे आपकी इंस्ट्रक्शंस हो, वो आप data के अंदर इन्वॉल्व करोगे। तो that is a definition which is given by UNESCO. तो उन्होंने data को इस तरीके से डिफाइन किया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ data, कितने टाइप का data हमें दिया जाता है। तो सबसे पहला जो इसमें टर्म आ रहा है वो है time independent data. Time independent data इसका सबसे पर्टिकुलर टाइप आ रहा है, ठीक है। दूसरा जो इसके टॉपिक्स आ रहे हैं that is time dependent data. Time independent जो स्लाइड में रह गया था मैं यहाँ लिख देती हूँ। These are the type of data. जो टाइम इंडिपेंडेंट data जो टाइम लिंक के अकॉर्डिंगली इंडिपेंडेंटली वे में कलेक्ट किया जा रहा है। टाइम डिपेंडेंट के data जो डिपेंडेंट थ्रू प्रॉपर टाइम के डिपेंडेंट वे में data कलेक्ट किया जा रहा है। थियोरेटिकल data जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा टेक्स्ट एंड वर्ड्स इन्वॉल्व किए जाते हैं। प्राइमरी data यानी कि प्राथमिक रूप पे सबसे ओरिजिनल data जो कि कहीं से लिया जा रहा है। क्वांटिटेटिव न्यूमेरिकल टर्म्स में जो data लिया जा रहा है, आइदर स्टैटिस्टिकल हो या न्यूमेरिकल हो, वो यहाँ पर आ जाएगा। क्वालिटेटिव data जिसके अंदर थियोरिटिकल मीन्स या information ज़्यादा गैदर किए जाते हैं, that is theoretical qualitative data. Nominal data, ordinal data, these are the types of data जो कि हम data के अंदर इन्वॉल्व करते हैं या इस फॉर्मेट में data को एक्सेस करते हैं या उनको बांटते हैं कि किस तरीके से data हम इकट्ठा कर रहे हैं और उस data को क्या नाम दिया जाएगा, क्या टाइप का data वो है। आगे बढ़ते हैं। ये सारा जो एस्पेक्ट था that is related to your रिलेटेड इन्फो, data के information रिलेटेड था। अगर हम अब बात करें that is related to your information. Second step जो आ रहा है which is related to information. Data our first step होता है। Data के बाद ही जो सेकंड स्टेप पे हम जा सकते हैं, विदाउट data हम सेकंड स्टेप पे नहीं पहुंच सकते, जो कि हमारा सेकंड स्टेप है information. तो सबसे पहला जो पॉइंट हम इसमें पढ़ना चाहेंगे वो यही है, बाय यूजिंग data हम information को क्रिएट करते हैं। विदाउट data information क्रिएट नहीं की जा सकती। तो information के लिए रॉ मटेरियल का जो काम कर रहा है वो data करता है। Data को ही जब प्रोसेस किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है, मॉडिफाई किया जाता है, उसके बाद जो प्रिपेयर करके हमारे सामने जो मटेरियल आता है या जो चीज़ आती है उसको हम information यानी कि सूचना का नाम देंगे। ठीक है, information, the word information is derived from two Latin word. Again ये लैटिन वर्ड का ही वर्ड का जनरेशन है, forma and formatio. Forma and formatio word से information जनरेट हुआ है। दैट मीन्स कि आप data को कलेक्ट करके, मॉडिफाई करके और उसको मैनिपुलेट करके जो अनदर प्रोसेस data बना रहे हो वो आपका information नाम से जाना जाएगा या उसको इस नाम से हम डिनोट करेंगे। Information is the process data, underline it. Process data को ही information कहा जाता है, अनप्रोसेस data जो कि data से ही रिलेट करता है। Organized data that is also a part of information and presented by someone. कोई भी data जब हम प्रोसेस कर दें और जब हम ऑर्गेनाइज कर दें और जब हम प्रेजेंट कर दें किसी के सामने, जब वो समझने लायक हो जाए उस चीज़ का, उसका प्रॉपर मीनिंग निकल जाए, तब वो information में तब्दील यानी कि बदला जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अभी जो हमने data में एग्जाम्पल लिया, राम सीता 22, 23, ठीक है, और श्याम मोहन, ठीक है, 26, 24, 25, 26, ऐसा कुछ करके हमने सिमिलर data ले रखा था। राम 23, सीता 25, 26, श्याम मोहन, सब मिक्सअप था क्योंकि वो अनप्रोसेस्ड data था। वहीं पे हमने इसको जब सीरियल नंबर अकॉर्डिंगली फॉर्मेट किया, अल्फ़ाबेटिकली किया या फिर और अनदर कुछ भी तरीके से कर लिया, प्लस सामने इनके एजेस लिख दिए, तो वो एक प्रोसेस data बन गया कि इन पर्टिकुलर, अ, जो पीपल्स थे वो न्यूमेरिकल जो टर्म थी वो इनकी एज नंबर्स थी।
तो इससे क्या हुआ, आपको अब information मिल गई कि अगर आप बात करो राम की तो उसकी एज ये है, सीता की ये है, श्याम की ये है, मोहन की ये है। इसको अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में आप लगा सकते हो, न्यूमेरिकली जो भी स्टार्टिंग जैसे न्यूमेरिकल टर्म्स में इंक्रीजिंग और असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लगा सकते हो। तो ये एक प्रोसेस data बन जाएगा जो कि information प्रोवाइड कर रहा है। तब ये data नहीं रहा, तब ये information में बदल चुका है। तो दैट इज़ योर information. आगे बढ़ते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। ठीक है, डेफिनेशन देख लेते हैं एक बार information की। So according to Harrod library glossary and reference book, information is an assemblage of data. यानी कि फर्स्ट कंपोनेंट जो आ रहा है असेंबल, किसको कर रहे हैं असेंबल? Data को। विदाउट data आप किस चीज़ को असेंबल करेंगे तब वो क्या बनेगा? तो data को यूज़ करके ही, असेंबल करके ही, मॉडिफाई करके ही आप information में उसको क्रिएट कर सकते हो, information को क्रिएट कर सकते हो। इन अ कंप्रिहेंसिबल फॉर्म, कोई भी एक पर्टिकुलर फॉर्म में, चाहे वो स्टैटिस्टिकल फॉर्म है, चाहे थियोरेटिकल फॉर्म है, जिस भी फॉर्मेट में आप उसको देना चाहो, कैपेबल ऑफ कम्युनिकेशन, और उससे क्या हो, आप उस data को जो पर्टिकुलर अब आपने प्रोसेस कर दिया उसका संचार कर सको, उसको information के अकॉर्डिंगली दूसरों तक पहुंचा सको, तब वो जाकर एक information बनती है। Data कुछ भी हो सकता है, data कैन बी एनीथिंग, पर जब वो प्रोसेस बन जाता है तो वो एक मीनिंगफुल information के अंदर आ जाता है, सो दैट अगर हम किसी को वो बताएंगे information के अकॉर्डिंगली तो वो उसको ज़्यादा इजीली समझ जाएगा। खाली अगर हम उसको data दे रहे हैं तब वो इतना अच्छे से नहीं समझ पाएगा। तो फर्स्ट स्टेप data था, data से जो हमने information बनाया यानी कि वहाँ पे प्रोसेस data हमें मिला। अब जो थर्ड स्टेप आ रहा है that is related to your knowledge step. So बात करते हैं knowledge की। अब हमारा ये जो कड़ी थी, सबसे पहला data हमने पढ़ा, उसके बाद data से information हमने बनाई, और अब जो थर्ड हम इसमें स्टेप जोड़ना जा रहे हैं वो है हमारा knowledge. यानी कि फर्स्ट स्टेप data को यूज़ करके information हुई, information को यूज़ करके अब हम क्या बनाएंगे, knowledge. तो विदाउट अगर हम इनके प्राइमरी स्टेप्स की बात करें, अगर data ना हो तो ना information क्रिएट होगी ना knowledge. Data के बाद अगर information ना हो तो knowledge नहीं क्रिएट होगी। एंड इसी के आगे फिर हम wisdom पढ़ेंगे। The word knowledge means an assured belief और that which is known. In philosophy the study of knowledge is known as epistemology. ठीक है, तो ये बताया गया है, ये टर्म भी काफ़ी बार पूछी जाती है कि व्हाट इज़ दैट टर्म। जब हम स्टडी करते हैं knowledge के ऊपर तब इस टर्म को एपिस्टेमोलॉजी कहा जाता है, that is related to your, uh, knowledge. तो बेसिकली knowledge क्या है, किसी भी चीज़ को, किसी भी information को अश्योर्ड बिलीफ में डाल देना कि हाँ ये चीज़ हुई है, और उससे जो आप information से क्रिएट करके अपने लिए किस तरीके से उस information को आप इनटेक कर रहे हो और फिर दूसरे लोगों तक पहुंचा रहे हो, दैट इज़ योर knowledge. ठीक है, information आपको बुक में, जर्नल में, न्यूज़पेपर में सब जगह मिलेगी, बट किस तरीके से आप उसको रिप्रेजेंट कर रहे हो, दैट इज़ योर knowledge. अब हर चीज़ की हम लोगों को knowledge होती है, काफ़ी चीज़ों की नहीं भी होती है, पर knowledge जो पर्टिकुलर होती है वो information से लेकर हर टाइप का बच्चा अगर एक ही सिमिलर बुक पढ़ रहा है पर knowledge सबको डिफरेंट होगी, क्योंकि information को वो किस तरीके से इनटेक कर रहा है, किस तरह से अपना बिलीव बना रहा है और किस तरह से उस उस चीज़ के बारे में जान रहा है, उस जानने से वो जो ज्ञान प्राप्त कर रहा है उसको knowledge कहा जाएगा। ठीक है, according to Webster's New International Dictionary of English language, knowledge is a familiarity gain by actual experience. हमेशा याद रखिएगा, information तो आपको कोई भी जगह पे printed form, non printed form में मिल जाएगी, knowledge हमेशा एक्सपीरियंस गेन करने के बाद ही आती है। जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस टीचर होगा, कोई भी एक्सपीरियंस फील्ड का डॉक्टर होगा, लॉयर होगा, कोई भी आप प्रोफेशनल फील्ड ले लीजिए, अगर वो एक्सपीरियंस होगा दैट मीन्स उसकी knowledge बहुत हाई है, क्योंकि वो एक्सपीरियंस यानी कि डे टू डे एक्टिविटीज़ से, डे टू डे स्टडीज से, डे टू डे जो भी वो इंटरेक्शन कर रहा है उससे वो सीखता जा रहा है, knowledge लेता जा रहा है। information ऐसा नहीं होता कि एक बार में आपने पढ़ी और आपको उसकी knowledge हो गई, इट विल टेक टाइम। तो it's a familiarity gain by actual experience, practical skill. जब हम information को प्रैक्टिकली डन करते हैं, पढ़ते हैं, खुद से अंडरस्टैंड करके अपने अंदर इनटेक करते हैं, तब वो हमारी प्रैक्टिकल स्किल में शामिल होती है, तब वो हमारी knowledge बनती है। टेक्निकल एक्विटेंस, टेक्निकल एक्विटेंस का यूज़ करके इन तीनों चीज़ से जब हमें information को आ, बदलना होता है knowledge के अंदर, तो बाय ये तीन चीज़ें हमें हेल्प करती है उसको हमारी knowledge बनाने में। First is your actual experience, second is practical skill और थर्ड इज टेक्निकल एक्विटेंस। तो ये इम्पॉर्टेंट थिंग्स है जो कि एक information को knowledge बनाने के लिए मददगार होती है और उसके अंदर हम शामिल करते हैं।
There are different types of knowledge. इसके फॉर्मेट्स भी बहुत अलग-अलग होते हैं, यानी कि टेकेट knowledge होती है, काफ़ी काफ़ी आपकी अनदर रिलेटेड knowledge होती है, इम्प्लिसिट knowledge होती है, जो कि इसके अंदर काफ़ी बार पूछा भी जाता है और पूछा गया भी है कि what are the types of knowledge, what are the, और कितनी तरीके की knowledge होती है। तो यहाँ पे जो हम knowledge की बात करें that is rational knowledge, inductive knowledge, scientific knowledge. Rational knowledge यानी कि कोई भी एक्सपेरिमेंट के थ्रू हमें जो knowledge प्राप्त हुई, जो भी हमने अचीव किया, that is our rational knowledge. और रैशनल knowledge को ही जब हमने कन्वर्ट करा और, और ज़्यादा डेवलप किया और ज़्यादा बढ़ाया, कन्वर्ट कर दिया, तो वो कन्वर्ट हो जाती है इंडक्टिव knowledge के अंदर। और लास्ट में साइंटिफिक knowledge, जो कि हमें अनदर बिलीव्स, अजम्पशंस, डेफिनेशंस को पढ़ के साइंटिफिक मेथड्स के अकॉर्डिंगली यूज़ की जाती है या और बिलीव्स और information को इनटेक करके ली जाती है, that is your scientific knowledge. इसके अलावा और भी different type of knowledges provide की जाती है। इम्प्लिसिट knowledge यानी कि जो हिडन knowledge के अंदर आ जाती है, जो काफ़ी हमें, हमें knowledge है बट वो हम काफ़ी इम्प्लिसिट रखते हैं, यानी अपने तक ही रखते हैं। जब उसका इंटेक काफ़ी टाइम या काफ़ी अलग से एक्सेस करने के बाद आप दे सकते हो। कुछ होती है एक्सप्लिसिट knowledge, यानी कि जो आपकी knowledge आप एक्सप्लिसिट कर देते हो, एकदम से उजागर कर देते हो, एकदम से बताना चाहते हो, एकदम से सबके सामने लाना चाहते हो, यानी वो हाइड knowledge नहीं होती। और tacit knowledge, tacit knowledge is your which is gain by experience. जितना ज़्यादा आप उस प्रोफेशन के अंदर एक्सपीरियंस होते जाओगे उतना ज़्यादा आपको टेकेट knowledge गेन होगी। तो ये कुछ टाइप ऑफ नॉलेजेस थी जो कि information के बाद आती है knowledge. उसके बाद जो लास्ट हमारा स्टेप बन जाता है knowledge के बाद, knowledge के बाद हम जब चीज़ को गेन करते हैं तो वो टर्म होती है wisdom, यानी वो अब आपका क्या बन गया, गुण, वो आपका प्रोफेशनल बन गया। Wisdom is known as distilled and integrated knowledge and understanding. It provide ability to think and act using knowledge. Knowledge का यूज़ करके जब हम थिंक कर रहे हैं, यानी कि अब जैसे मैं यहाँ प्लेटफॉर्म पे हूँ, बाय यूजिंग माय knowledge उसको wisdom बना के मैं आपको वो चीज़ समझा पा रही हूँ, उस चीज़ के ऊपर एक्ट कर पा रही हूँ, that is my wisdom. तो इट प्रोवाइड एबिलिटी, ये आपको एक एबिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप उसके बारे में सोचें, knowledge के बारे में, और उसके अकॉर्डिंगली ही एक्ट कर सके। फॉर एग्जाम्पल, बहुत पुराने डॉक्टर्स हैं, टाइम टू टाइम के बाद उनको knowledge गेन हुई है और अब वो उनकी क्या बन गई है, wisdom, क्योंकि वह वही चीज़ सालों से कर रहे हैं और हर रोज़ कर रहे हैं, तो वो अब उनकी wisdom में शामिल हो गया है।
काफ़ी ज़्यादा ईयर्स ऑफ knowledge हमारे wisdom को जन्म देती है। ठीक है, जब एक ही चीज़, एक ही पर्टिकुलर knowledge को हम बार बार इनटेक कर रहे हैं, बार बार समझा रहे हैं, यानी अब हमें उसकी जो स्थिति आ गई है, जो पोजीशन आ गई है, वो wisdom की आ गई है। तो अब वो हमारा क्या बन गया है, गुण बन गया, एक wisdom knowledge बन गई है। Wisdom is known as distilled and integrated knowledge. कोई भी knowledge को अंडरस्टैंड करना, इंटीग्रेट करके इनटेक करना, that is known as wisdom. तो ये हमारा पर्टिकुलर टॉपिक था which is related to data, information, knowledge, wisdom. ठीक है, जो कि एक स्टेप के अकॉर्डिंगली एक प्रॉपर पाथ फॉलो करता है, उसी के अकॉर्डिंग प्रोवाइड किया जाता है। फर्स्ट विच इज़ data, जो हमने पढ़ा, कोई भी फैक्ट, कोई भी graph, charts, figure, tables, word, जो भी कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किए जा सकते हैं फॉर्मलाइज मैनर में, that is your data, but it is unprocessed. Information after using data, without data आप information क्रिएट नहीं कर सकते। फर्स्ट स्टेप जब हमारा कंप्लीट हो गया, देन हम बढ़ते हैं सेकंड स्टेप की ओर, which is information, that is your process data. Present किया जा सकता है, इंटीग्रेटेड किया जा सकता है, मॉडिफाई किया जा सकता है, मैनिपुलेट किया जा सकता है। किसको? data को टू टर्न या उसको कन्वर्ट कर रहे हैं हम information के अंदर। फिर जब वो हमारी information बन गई, उसके बाद जो हमारा थर्ड स्टेप आता है, that is your knowledge, that is your third step. Information के बाद ही आप उसको knowledge में बदल सकते हो, यानी प्रोसेस data को by actual year of experience या फिर जो भी फेमिलियर हो रहा है हमें उसके बारे में जानकारी मिल रही है, actual knowledge, actual year experience से हमें जो भी information मिल रही है, टेक्निकल एक्विटेंस से मिल रही है information, तो वो हमारी knowledge में बन जाती है। उसके बाद फोर्थ स्टेप, knowledge के बाद ही आपका wisdom की स्टेज आप ले पाते हो, विच इज़ लास्ट स्टेज। जब knowledge ही काफ़ी सालों से आपको knowledge का इंटेक हो रहा है, वही आपकी बहुत सारी information हो गई, अंडरस्टैंडिंग के अंदर बदल गई है वही knowledge, तो आप उसके अंदर wisdom की जो लास्ट स्टेप था वो आप ले चुके हो, वो knowledge अब आपकी wisdom के अंदर कन्वर्ट हो गई है। तो that is a full process. Data, data के बाद information, then knowledge, and the last one is wisdom. ये आपका फॉर्मेट था जिनके ऊपर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछे गए हैं।
और ज़्यादातर इनकी डेफिनेशंस के कंपोनेंट के अकॉर्डिंगली ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो होप सो DIKW related जो पिरामिड है और जो आपका यूनिट वन का टॉपिक वन है data information knowledge wisdom, वो आपको अच्छे से क्लियर हुआ हो। और जितना भी इस पे रिलेटेड information फील्ड था वो मैंने इस वीडियो में आपको समझाने की कोशिश की है। होप सो मैं आशा करती हूँ कि आपको वो अच्छे से समझ आया हो। और data information knowledge wisdom related अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आपके सामने अब आ जाए और आप उसको ईजिली अटेम्प्ट कर सको, तो इसीलिए आप इस वीडियो को अच्छे से एक्सेस कीजिए। जो भी data information रिलेटेड डेफिनेशंस है, knowledge wisdom रिलेटेड डेफिनेशंस हैं, उनको अच्छे से एक्सेस कीजिए। इससे अगर कुछ भी उनके एस्पेक्ट्स रिलेटेड या कंपोनेंट रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएंगे और अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। तो अभी मैं आपको इस वीडियो को अपलोड कर देती हूँ, उसके बाद आप इसको अच्छे से एक्सेस कीजिए, इस टॉपिक को अच्छे से कंप्लीट कीजिए। देन नेक्स्ट टॉपिक के लिए नेक्स्ट क्लास में हम फिर से आप मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, जो कि another library information related important topic होगा। तब तक के लिए आप वीडियो को अच्छे से एक्सेस कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.